प्रिय मित्रों, आप सभी को मेरा नमस्कार। जीवन के अलग अलग तथ्य पाए जाते हैं और जिसको मैं विशेष करके तीन भागों में उसको डिवाइड किया, तीन भागों में बांटा है। और आज का हमारा डिवोशन, हमारा सोच विचार परमेश्वर के वचन के आधार पर जो विषय है वो है जीवन के तथ्य। आप और मैं इस दुनिया में आते हैं, हमारा जन्म होता है, हम जीते हैं और फिर हम मर जाते हैं और उसके बाद क्या होता है, खैर अलग-अलग लोगों के विचारधारा है। लेकिन मैं आज आपके सामने तीन विशेष काल के बारे में बात करना माँगता हूँ। पहली बात भूतकाल, दूसरी बात वर्तमान काल और तीसरी बात भविष्य काल, और फिर उसके बाद हम देखेंगे अनंत काल। आइए हम पहले देखते हैं भूतकाल। भूतकाल का मतलब है the past tense, past things. और जो आपका जन्म हुआ उसके बारे में मैं आपके सामने रखना माँगता हूं। परमेश्वर के वचन उसका सभोपदेशक तीसरा अध्याय और पहले पद में इस प्रकार से लिखा हुआ है, हर एक बात का अवसर और प्रत्येक काम का जो आकाश के नीचे होता है एक समय है। जन्म का समय, मरण का समय, बोने का समय, बोए हुए को उखाड़ने का समय, घात करने का समय और चंगा करने का समय, ढा देने का समय और बनाने का समय, रोने का समय और हंसने का भी समय। तो हर प्रकार से हर चीजों का एक समय होता है। There is a time for everything. और टाइम क्या था? आपका जन्म हुआ, हमारा जन्म हुआ, मेरा जन्म हुआ, वो भूतकाल की बात है। और हमने अपने जन्म के बाद लोगों ने बहुत खुशी आ, मनाई होगी, लड्डू खिलाए होंगे, हालाँकि मुझे तो याद नहीं है, मैं सोच भी नहीं सकता इसके बारे में, लेकिन हाँ इतना ज़रूर सोच सकता हूँ कि जब आ, कोई बच्चा घर में पैदा होता है तो बड़ी खुशी का माहौल होता है और लोग खुशियाँ मनाते हैं। और इस प्रकार से हम आगे अपने जीवन में बढ़ते हैं। एक और भूतकाल की बात जो परमेश्वर के वचन में हम देखते हैं और वो है भजन संहिता एक सौ उनतालीस। वहां पर भी लिखा हुआ है हमारे जन्म के बारे में, भजन संहिता एक सौ उनतालीस और उसका चौदह से सोलह पद मैं आपके लिए पढ़ूँगा।
मैं तेरा धन्यवाद करूँगा, इसलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया हूँ। तेरे काम तो आश्चर्य के हैं और मैं इसे भली भांति जानता हूँ। जब मैं गुप्त में बनाया जाता और पृथ्वी के नीचे स्थानों में रचा जाता था, तब मेरी हड्डियाँ तुझसे छिपी न थीं। तेरी आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को देखा और मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे, वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखे गए थे। और मेरे लिए तो हे ईश्वर, तेरे विचार क्या ही बहुमूल्य है, उनकी संख्या का जोड़ कैसा बड़ा है। यदि मैं उनको गिनता तो वे बालू के किनकों से भी अधिक ठहर थे। जब मैं जाग उठता तब भी मैं, तब भी तेरे संग रहता। यहाँ पर जो दृश्य दिया गया है, जो परमेश्वर के वचन में लिखा गया है, वो हमारी गर्भावस्था के बारे में लिखा गया है। जब मैं या हम अपने माँ के गर्भ में थे और किस प्रकार से नौ महीने तक हमारा हर अंग बनता रहा। और वही बात <clears throat> यहाँ पर <clears throat> माफ कीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, जब मैं गुप्त में बनाया जाता, यहाँ पर लिखा हुआ है, जब मैं गुप्त में बनाया जाता, पृथ्वी के नीचे स्थानों में रचा जाता, तब मेरी हड्डियाँ तुझसे छिपी ना थी। परमेश्वर हमारे प्रत्येक हड्डियों को, रक्त के एक एक ड्रॉप को, हमारी नसों को, हमारी वेन्स को, हमारे दिमाग को, हमारे पूरे शारीरिक जीवन को, व्यक्तित्व को वो जानता है, वो जानता है। यह हमारा भूतकाल है जब हमारा जन्म हुआ है। और <clears throat> बहुत अच्छी बात है कि <clears throat> आपका और हमारा जन्म हुआ और उसके बाद हम आगे अपने जीवन में बढ़ते हैं। ये भूतकाल की बात मैं आपके सामने रख रहा हूं, लेकिन एक दुख की बात यह है थोड़ा सा कि ये जो जन्म हुआ, ये पाप में स्थिति में जन्म हुआ, पाप में जन्म हुआ। हमारा स्वभाव पापमय था जब हमारा जन्म हुआ। मैं आपके लिए पढ़ूंगा भजन संहिता इक्यावन पांच। भजन संहिता इक्यावन पांच, यहां पर इस प्रकार से लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में, आप ध्यान दीजिए। देख, मैं अधर्म के साथ उत्पन्न हुआ और पाप के साथ अपनी माता के गर्भ में पड़ा। कितना साफ रीति से लिखा हुआ है कि हमारा जब जन्म होता है, हम बहुत अच्छे दिखते हैं, सब कुछ है, बेबी है, सब लोग प्यार करते हैं, बड़ी खुशी की बात है। और हमेशा संबंधी रिलेटिव्स बोलते, अरे बिल्कुल माँ के समान है, बाप के समान है, रंग देखो बिल्कुल माँ पर गया, नाक इसकी देखो बिल्कुल बाप पर गया। मतलब हर एक व्यक्ति कोई अच्छा ही बताता है बच्चे के बारे में। लेकिन उसके साथ साथ ये भी तथ्य है, जीवन के तथ्य हैं कि ये जो बेबी उत्पन्न हुआ, ये जो शरीर उत्पन्न हुआ, जो व्यक्तित्व उत्पन्न हुआ है, वो पापमय दशा में उत्पन्न हुआ है। उसका स्वभाव पापमय है। इसीलिए तो स्वाभाविक रूप से वो रोता है जब वो इस दुनिया में आता है। आपने कभी इसके पर विचार किया? आ, किसी ने फिल्मी दुनिया में कहा है, रोता हुआ आता है और रुलाता हुआ चला जाता है। मतलब जब वो मर जाता है तो दूसरे रोते हैं, जब वो आता है तो वो खुद रोता है, है ना, दूसरे खूब खुश होते, और वो जब चला जाता है, आप और हम जब मर जाएँगे तो दूसरे रोते हैं। सो हम देखते हैं ये हमारा भूतकाल है और हमें मांस और चमड़ी में परमेश्वर ने कस के रखा हुआ है। जी हाँ, अय्यूब की पत्री और उसका दस और ग्यारह, दसवां अध्याय और ग्यारह पद। फिर तूने मुझ पर चमड़ा और मांस चढ़ाया और हड्डियाँ और नसें गूंथ कर मुझे बनाया। तूने मुझे जीवन दिया और मुझ पर करुणा की है और तेरी चौकसी से मेरे प्राण की रक्षा हुई है। तो हम देखते हैं कि ये परमेश्वर ने शुरू में ही, आरंभ में ही तय किया कि आपका और मेरा जन्म हो। ये भूतकाल है, ये बीत चुका है हमारा जब जन्म हुआ है, है ना। अब आइए वर्तमान काल में, वर्तमान काल में आते हैं, है ना, प्रेजेंट उस टेंस में। हाँ, यहाँ पर हम जीवन जी रहे हैं और जब हम जीवन जीते हैं, हम जवान होते हैं, हमारा बचपन खत्म हो जाता है और हम जवानी में आते हैं, उन्नीस, बीस, इक्कीस साल, तो बहुत सारी चीज़ें हमारे जीवन से गुजरती हैं। हम स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, हो सकता है किसी लड़की से एक प्यार सा हो जाता है या लड़के से प्यार हो जाता है, हम दोस्ती करते हैं, हमारे दोस्त होते हैं, मतलब कई चीज़ें हम अलग-अलग जो ड्रीम्स हैं, हमारे जो सपने होते हैं, उसको हम कोशिश करते हैं कि उसको हम पूरा करें कि मैं ये करूँगा, वो करूँगा और सो ऑन। सभोपदेशक, परमेश्वर का वचन एक किताब है, वहाँ पर मैं आपके लिए पढ़ूँगा सभोपदेशक, उसका ग्यारहवां अध्याय, और वहाँ पर लिखा हुआ है कि नौवां पद, ग्यारहवां अध्याय और उसका नौवां पद, आ, मैं आठवें पद से आपके लिए पढ़ूँगा, सातवें पद। उजियाला मन भावना होता है और धूप के देखने से आँखों को सुख मिलता है। यदि मनुष्य बहुत वर्ष जीवित रहे तो उन सबों में आनंदित रहे, परंतु यह स्मरण रखें कि अंधियारे से भी बहुत होंगे, अंधियारे से दिन भी बहुत होंगे। जो कुछ होता है वह व्यर्थ है। हे जवान, अपनी जवानी में आनंद कर और अपनी जवानी के दिनों के मगन रह। अपनी दृष्टि और में मनमानी कर और अपने आँखों की दृष्टि के अनुसार चल। परंतु ये जान रख कि इन सब बातों के विषय में परमेश्वर तेरा न्याय करेगा। अपने मन से खेद और अपने अपनी देह से दुख दूर कर, क्योंकि लड़कपन और जवानी दोनों व्यर्थ हैं। <laughs> देखिए कितना अच्छी रूप से हमारी जवानी की जो स्थिति होती है, समय होता है, यहाँ पर लेखक सभोपदेशक ग्यारह में लिखा है, है ना। अच्छा, आप एंजॉय करना मांगते हैं, करो। आप क्या देखना मांगता है, देखो। आप क्या सूंघना मांगते हैं, सूंघो। क्या म्यूजिक सुनना मांगते हैं, सुनो। जवानी में आनंद कर, लेकिन क्या है कि परमेश्वर इन हर बातों का आपसे और मुझसे लेखा लेगा। गलत रीति से हम अपना जीवन बिताएँगे तो परमेश्वर इसका प्रतिफल भी देगा। लेकिन अगर हम परमेश्वर के भय में अपना जीवन बिताते हैं, परमेश्वर से प्यार करते हुए अपने जीवन बिताते हैं और एंजॉय भी करते हैं परमेश्वर के वचन के अनुसार, तो परमेश्वर उसका भी प्रतिफल देगा। इसीलिए लिखा हुआ है, जवान अपनी जवानी में आनंद कर, मगन रहे। लेकिन इसमें याद रखना है कि परमेश्वर हर बात में प्रथम स्थान, और वही बोल रहा है, क्योंकि यह जान रख कि इन बातों के विषय में परमेश्वर तेरा न्याय करेगा। जब हम ऐसी अवस्था में आते हैं जैसे एक बड़े हुए व्यक्ति के रूप में 20 से 30 साल के बीच में या 20 से 40 साल के बीच में, तो हम देखते हैं कि हम खूब पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। उसमें कोई बुराई नहीं है, हमें पैसों की जरूरत है, हमें अच्छे घर की जरूरत है, आपको और हमको अच्छे परिवार की जरूरत है, और हमें काम करना चाहिए ताकि हम ठीक से जिंदगी गुजार सकें। उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहां पर है? जब ये सब चीजें हमारे लिए ईश्वर बन जाता है। बस मैं इन्हीं चीजों के लिए जीता हूं, मटेरियलिज्म, भौतिकवाद जिसे हम कहते हैं। अगर हम इसी के लिए जीते हैं वर्तमान जीवन में, तो फिर हमारे जीवन का मकसद, हमारे जीवन का मतलब क्या होगा?
जी हाँ, क्या होगा? आज हम देखते हैं हमारे चारों तरफ क्या नजर आता है। पाप के कई रूप दिखाई देते हैं आपको और हम, मुझे को अच्छी तरह से पता है। हमारे समाज में एक प्रकार से पाप का कीड़ा लगा, एक प्रकार से पाप का वायरस लगा हुआ है। आतंकवाद हमारे चारों तरफ फैला हुआ है। आदमी बाहर जाता है, पता नहीं वो वापस सेफली वापस घर आ पाएगा कि नहीं। हत्या, आज लोगों के मन में हत्या का इतना जुनून सवार है कि कभी भी अगर छोटी बात में अगर झगड़ा हो गया तो वो एक दूसरे को मार डालते हैं। इंटरनेट, मीडिया का इतना बुरा प्रभाव हो गया है कि गलत चीजें हम उसमें देखते हैं, अश्लीलता, पोर्नोग्राफी। अच्छा काम कर सकता है इंटरनेट और अच्छा काम भी कर रहा है, हम उससे बहुत कुछ सीखते हैं, कंप्यूटर वगैरह, लेकिन इससे कुछ खराब बातें भी हमारे जीवन में आती है। ये वर्तमान का है मेरे दोस्तों, आप देखते हैं, आप अनुभव करते हैं, हम सब इन बातों का अनुभव करते हैं। बाढ़, कितने बार बाढ़ आते हैं। आजकल हम देख रहे हैं कि जो वेदर पैटर्न है, जो मौसम है, बिल्कुल अलग सा है। अब कभी गर्मी में एकदम से बारिश आएगी या ठंड में गर्मी है या बाढ़ आएगा, खूब पानी गिरेगा, कहीं पर बहुत सूखा पड़ा है तो कहीं बहुत बारिश आ रही, कहीं पर बाढ़ है। ये सब क्या है? ये हमारे वर्तमान काल में पाप की निशानी है। बीमारियां, हर प्रकार की बीमारी आ रही है, एड्स, एबोला, जहरीली शराब, न्यूक्लियर वॉर, अकाल, ये सब क्या है? ये सब पाप की निशानी है। और हम कोशिश करते हैं उस समाज में रह करके कि किसी तरह से पैसा इकट्ठा करे, पैसा इकट्ठा करो और बाद में उसको अपने पुरा जब बूढ़े होंगे तो इस्तेमाल कर, ठीक है, लेकिन ये भी याद रखना है कि परमेश्वर को हमें नहीं भूलना है वर्तमान काल में। लूका रचित सुसमाचार उसका बारहवां अध्याय मैं आपके लिए पढ़ूंगा। लूका बारह और उसका अठारह और उन्नीस पद आपके सामने पढ़ूंगा। एक व्यक्ति ने क्या किया, उसने अपने उसने अपने मन में कहा कि चलो खूब उपज मैं करता हूं। सोलह पद में लिखा है, उसने एक इस दृष्टांत कहा कि किसी धनवान की भूमि में बड़ी उपज हुई। तब वह अपने मन में विचारने लगा कि मैं क्या करूं, क्योंकि मेरे यहां जगह भी नहीं है जहां अपनी उपज इत्यादि रखूं। उसने उससे कहा, उसने कहा मैं ये करता हूं कि मैं अपनी बखारियां तोड़कर उनसे बड़ी बड़ी बनाऊंगा और वहां अपनी सब अन्न और संपत्ति रखूंगा और अपने प्राण से कहूंगा, हे प्राण, तेरे पास बहुत वर्षों के लिए संपत्ति रखी हुई है, चैन से खा पी सुख से रह। पीछे से आवाज आती है बीसवें पद में, परंतु परमेश्वर ने उससे कहा, अरे ओ मूर्ख, इस रात अगर तेरा प्राण ले लिया जाए तब जो कुछ तूने इकट्ठा वो किसका होगा? किसका होगा?
ऐसा ही वह मनुष्य भी है जो अपने लिए धन तो बटोरता है, परंतु परमेश्वर की दृष्टि में धनी नहीं है, वो गरीब है। जी हाँ मेरे दोस्तों, वर्तमान काल में हम जी रहे हैं। हमारा उद्देश्य, जीने का उद्देश्य क्या है, है ना? ये बहुत जरूरी है कि हम इस पर ध्यान दें। ये वर्तमान काल, इस पर हमें ध्यान देना है मेरे दोस्तों कि हमारे इस जीवन जीने का उद्देश्य क्या है। मैं क्यों इस दुनिया में आया हूं? सिर्फ खाने पीने के लिए और मर जाने के लिए, या मेरा कुछ आ, योजना है परमेश्वर का उद्देश्य है? जी हाँ, परमेश्वर के वचन के आधार में हम देखते हैं कि आपके लिए योजना है। आइए हम देखते हैं कि वो योजना ये है कि परमेश्वर के वचन में लिखा हुआ यशायाह उसका 43 में कि मैंने तुझे अपनी महिमा के लिए बनाया। आपको और मुझको परमेश्वर ने किस लिए बनाया? अपनी महिमा के लिए, और ताकि मेरे जीवन से, मेरे व्यक्तित्व से, मेरे पूरे व्यवहार से दूसरे लोग आशीषित पाएं और परमेश्वर को इस, इस बात से महिमा मिले। क्या आपका जीवन वर्तमान काल में मेरा जीवन परमेश्वर की महिमा के लिए बिता रहा है, या सिर्फ अपने ही स्वार्थ, लालचपन उसी में गुजार रहे हैं? ये एक प्रश्न है जो मैं आपके सामने रखना माँगता हूं। आइए, हमने देखा आ, कि भूतकाल क्या है, जन्म हुआ। वर्तमान काल क्या है, हम लोग जी रहे हैं। प्रश्न यह है क्यों जी रहे। और तीसरा है भविष्य काल। भविष्य काल में <laughs> थोड़ा सा दुख का न्यूज ये है कि आपकी और हमारी मौत होगी। जी हाँ, अच्छी, अच्छा हो सकता है अच्छी हेल्थ के कारण हम 90 या 100 साल भी जिए, लेकिन एक समय आएगा जहाँ पर हमारी मौत होगी। उसको हम भविष्य, भविष्य में होगा ये, इसलिए हमने इसका नाम दिया है भविष्य काल। मैंने आपके सामने पढ़ा था सभोपदेशक तेरह तीन अध्याय में क्या, जन्म लेने का समय और मरने का समय। अरे साहब, अगर आपका मेरा जन्म हुआ है तो नेचुरली स्वाभाविक रूप से हमारी मौत भी होगी। ये है भविष्य काल। मौत दो प्रकार की है। मौत दो प्रकार की है जिसके बारे में मैं अभी बताता हूं आपको। और वो है एक शारीरिक मौत और एक आत्मिक मौत। शारीरिक मौत वो है जो हम शारीरिक रूप से मरते हैं, हमारा शरीर, शरीर कमजोर हो जाता है, हमारी बीमा-, हमको बीमारी लगती है और हम आ, इस दुनिया से चले जाते हैं, है ना।
दूसरा मौत जो आत्मिक मौत है, वो है परमेश्वर से अलगाव। स्वर्ग से में न हो करके नरक में आग के झील में डाले जाते हैं। आ, मैं आपके लिए पढ़ूँगा प्रकाशित वाक्य और उसका बीसवां अध्याय। प्रकाशित वाक्य जो लास्ट किताब है और उसका बीसवां अध्याय और पंद्रहवां पद यहाँ पर लिखा हुआ है। चौदह पद से मैं आपके लिए पढ़ूँगा। और मृत्यु और अधोलोक भी आग की झील में डाले गए। यह आग की झील तो दूसरी मृत्यु है। जी हाँ। और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तक पे लिखा हुआ ना मिला, वह आग की झील में डाला गया। बहुत दर्दनाक बात है मेरे दोस्तों, बहुत दर्दनाक। और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तक में नहीं मिला, वो आग की झील में डाला गया। दूसरी मौत है, आत्मिक मौत है, शारीरिक मौत तो है ही है ये भविष्य काल की बात है। क्या हम वर्तमान काल में उस भविष्य काल के लिए तैयारी कर रहे हैं? यह बहुत ज़रूरी है। इब्रानियों और उसका नौ अध्याय और सत्ताईस पद में इस प्रकार से लिखा हुआ है, मैं आपके लिए परमेश्वर का वचन पढ़ूँगा। यहाँ पर लिखा हुआ है, और जैसे मनुष्य के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है, वैसे ही मसीह भी बहुतों के पापों को उठा लेने के लिए एक बार बलिदान हुआ, और जो लोग उसकी बाट जोते हैं उनके उद्धार के लिए दूसरी बार बिना पाप के दिखाई देगा। यस, हमारे मित्रों, मेरे मित्रों, आपके लिए गुड न्यूज़ है। बैड न्यूज़ ये है कि हमारा मौत होगा, है ना, शारीरिक। गुड न्यूज़ ये है कि आत्मिक मौत में, आत्मिक मौत में की जगह हमें आत्मिक जीवन मिल सकता है, जो हम वर्तमान में कर सकते हैं। जी हाँ, हम देखते हैं कि अंत तो निश्चय है। रोमियो छह तेईस में क्या लिखा है? पाप की मजदूरी मौत है। सबने पाप किया और पाप की महिमा, पापों से हम मर जाते हैं, है ना, ये उसका परिणाम है। लेकिन हम देखते हैं कि वर्तमान काल में परमेश्वर ने आपको और मुझको एक गुड न्यूज जिसे हम कहते हैं, एक अच्छा न्यूज बताया। भाई <laughs> आप इस आत्मिक मौत से बच सकते हैं, भविष्य काल के लिए तैयारी कर सकते हैं। आ, ये बहुत कॉमन बात है कि आजकल जब हम रेल में, ट्रेन में सफर करते हैं, हम क्या करते हैं? रिजर्वेशन करते हैं, है ना, अपने सीट का, स्लीपर का रिजर्वेशन करते हैं। हम लाइन में खड़े होते हैं। आ, वो लाइन में वर्तमान काल में क्यों खड़े होते हैं? क्योंकि हम भविष्य काल की सोचते हैं कि फलाना फलाना डेट को एक महीने के बाद मैं जाऊंगा कहीं या जाऊंगी कहीं पर, तो उस भविष्य काल के लिए मैं वर्तमान काल में रिजर्वेशन करता हूं, ताकि जब वो टाइम आएगा तो मैं, मेरे लिए अच्छी जगह होगी, आराम से मैं कंफर्टेबली ट्रैवल कर सकूंगा। मेरे दोस्तों, उसी प्रकार से वर्तमान काल में हमें भविष्य काल के लिए तैयारी करनी है, और वो तैयारी ये है कि हम प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में उद्धारकर्ता करके ग्रहण करें। जी हाँ, और जब हम उसको ग्रहण करते हैं विश्वास के द्वारा, क्योंकि वो हमारे पापों के लिए मारा गया, गाड़ा गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, और जब हम पूरे विश्वास के साथ उसके पास आते हैं तो हम भविष्य काल के लिए अपना एक रिजर्वेशन करते हैं कि जब हमारी मौत होगी तो भाई हम अनंत जीवन प्राप्त करेंगे। आहा, कितना अच्छा आ, बात लिखा हुआ है। प्रभु यीशु मसीह ने कहा, क्या कहा अनंत काल के जीवन की तैयारी के लिए? मैं आपके लिए पढ़ूँगा। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका ग्यारहवां अध्याय और पच्चीस पद। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, प्रभु यीशु मसीह ने कहा, यीशु ने उससे कहा, किससे कहा? जो लोग वहाँ पर थे। एक्चुअली जो इसका कॉन्टेक्स्ट है, संदर्भ इस प्रकार से है कि यीशु मसीह एक व्यक्ति को जिलाने के लिए गाँव गया, लाजर को जिलाने के। वहाँ और भी लोग थे, लाजर के भाई बहन मरियम सब लोग वहाँ थे और यहूदी लोग भी थे। वे देखना मांग रहे थे कि क्या सच में प्रभु यीशु मसीह लाजर को जिला सकता है। तो लाजर की कब्र के पास आया और वहाँ पर ये बात उसने कही जो मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ। यूहन्ना रचित सुसमाचार ग्यारह पच्चीस और छब्बीस। यीशु ने उससे कहा, पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूँ। जो कोई मुझ पर विश्वास करता है वह यदि मर भी जाए तो भी जिएगा। जो कोई जीता है, मुझ पर विश्वास करता है, वह अनंत काल तक न मरेगा। क्या तो इस बात पर विश्वास करती है? और फिर उत्तर है, हाँ प्रभु, मैं विश्वास कर चुकी हूँ कि परमेश्वर का पुत्र जो मसीह में मसीह है वो आने वाला तू है। तो हम देखते हैं यहाँ पर परमेश्वर ने आपके लिए और मेरे लिए एक गुड न्यूज दिया है, एक अच्छा समाचार दिया है कि भाई हम उस दूसरी मृत्यु से तो बच जाएँगे, भविष्य काल की बात बोल रहा हूं मैं, और अनंत काल तक हम परमेश्वर के साथ स्वर्ग में अरे साहब एंजॉय करते रहेंगे अनंत काल। वहाँ हमारी मौत नहीं होगी, जैसे कि हमारी यहाँ पर मौत होगी इस दुनिया में, जब हमारा जब वो अस्सी नब्बे सौ साल खत्म हो जाएँगे तो बीमारी की वजह से और दूसरी वजह से हम मर जाएँगे। लेकिन जो आने वाला जो भविष्य काल है वहाँ पर स्वर्ग में हम नहीं मरेंगे, अनंत काल तक जिए रहेंगे। लेकिन किंतु आपको उसके लिए एक रिजर्वेशन करना है। मैं वो इस्तेमाल कर रहा हूं वो शब्द रिजर्वेशन, तैयार होना है वर्तमान काल में। अभी जब आप परमेश्वर का वचन सुनते हैं, आशा है कि आपने अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को दिया है।
और कहा है कि प्रभु मेरे दिल में आ, मेरे पाप को क्षमा कर, मेरे, मैं अपने पापों से पश्चाताप करती हूँ, करता हूँ और तुझको उद्धार करता प्रभु मानकर ग्रहण करती हूँ या करता हूँ। विश्वास के साथ जब आते हैं तो हम एक प्रकार से रिजर्वेशन करते हैं भविष्य काल के लिए, ताकि हम अनंत काल तक परमेश्वर के साथ स्वर्ग में आनंद करते रहे, क्योंकि हमारे पाप को सब वो क्षमा करता है। मेरे दोस्तों, आज हमने जीवन के तथ्यों को देखा, तीन चार विशेष बातों पर देखा। भूतकाल, आपका जन्म हुआ, वर्तमान काल, आप जी रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, आपका जीने का उद्देश्य क्या है। और जैसे मैंने कहा, जीने का उद्देश्य परमेश्वर की महिमा करना है, लेकिन पाप की वजह से हम नहीं कर पाते हैं और इसलिए हमें वह भविष्य काल के लिए वर्तमान काल में तैयारी करना है, रिजर्वेशन करना है स्वर्ग का, और वो है प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करके भविष्य काल जब हमारी मौत आएगी, शारीरिक रूप से तो हम मर गए, लेकिन जो हमारा आत्मिक जीवन है, आत्मिक मौत, उससे हम बच जाएँगे और परमेश्वर हमारे को अनंत काल का जीवन देगा। आशा है परमेश्वर इस गुड न्यूज़ को, शुभ समाचार को आप तक पहुंचा, पहुंचा है, आप इस पर जरूर ध्यान देंगे और दूसरों को भी इसके बारे में बताएंगे। धन्यवाद।